सो हे गाइस, स्वागत है आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में बात करेंगे भाई SJVN लिमिटेड को लेकर। SJVN एक पावर सेक्टर की कंपनी और स्टॉक आज फिर से आपको जो है अभी हाफ परसेंट टूटते हुए नजर आया, पॉइंट फाइव थ्री परसेंट के करीब। तो बहुत सारे निवेशकों के कमेंट आ रहे हैं भाई SJVN है, आरवीएनएल है, इरकॉन है, आईआरएफसी है, इन शेयरों में तेजी क्यों नहीं बन रही है? मार्केट में भी तो काफ़ी शानदार रैली बनी हुई है, लेकिन ये शेयर बिल्कुल भी नहीं टस से मस हो रहे हैं, अपने उसी प्राइस के आसपास जो है भी घूम रहे हैं। ऐसे में आप लोग देखोगे SJVN को लेकर आज और एक बड़ी अपडेट आते हुए नजर आई है, 200 मेगावाट के आसपास की ये बड़ी अपडेट है। तो क्या अपडेट है ये चलिए जानते हैं डिटेल में, और कल के क्या कुछ मोमेंटम हो सकते हैं और क्या इस शेयर में तेजी बने भी या फिर नहीं, तो चलिए जानते हैं डिटेल में। तो सबसे पहले यहाँ पर देखोगे पिछहत्तर बीस के भाव में क्लोजिंग ली और जो वॉल्यूम आई है एक करोड़ छब्बीस लाख के करीब वॉल्यूम आई है और यह स्टॉक कंसोलिडेट कर रहा है। सबसे बड़ी बात तो ये है, यहाँ से या तो इसके अंदर ब्रेकआउट होगा या ब्रेकडाउन होगा। अगर ब्रेकआउट हो गया तो स्टॉक आप लोग देखोगे ऊपर में 80 प्लस निकलेगा, अगर ब्रेकडाउन होता है तो 70 के नीचे में भी स्टॉक आ सकता है। बट आपको जो अभी यहाँ पर बिल्कुल अपने दिमाग के हिसाब से, अपने स्टॉक के जो अभी न्यूज़ों के हिसाब से चलना है। तो चलिए देखते हैं डाटा वगैरह कैसा है। सबसे पहले जो न्यूज़ आई है वो देख लेते हैं भाई। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी कंपनी ने अभी अभी एक नोटिस पब्लिश किया है और इस नोटिस के अंदर हमें क्या देखने को मिला है, SJVN sign PPA for 200 megawatt wind project with SECI। ठीक है, SECI यानी कि solar energy corporation of India limited के साथ आप लोग देखोगे 200 मेगावाट जो विंड प्रोजेक्ट है इसके लिए जो PPA है, पावर परचेज एग्रीमेंट है, वो होते हुए नजर आया है। ये एक बहुत बड़ा जो अभी आप लोग देखोगे खबर निकल कर आई है। This is to inform you that the company has signed a power purchase agreement for 200 megawatt grid connected wind project, wind power project with solar energy corporation of India limited. तो सोलर एनर्जी कॉर्पोरेशन लिमिटेड के साथ आप लोग देखोगे ये पीपीए होते हुए न-, पीपीए होते हुए नजर आया है। ऐसे में यहाँ पर देखोगे SJVN green energy limited a wholly owned subsidiary company है किसकी, SJVN की, had participated in the tariff based competitive bidding process conducted by SECI for selection of wind power developers for setting up 1200 megawatt grid connected wind power projects anywhere in India. ठीक है, SEGL bagged 200 megawatt at a tariff of 3.24 per unit on build own and operate basis in open competitive tariff bidding process. तो आप लोग देखोगे भी कंपनी जो है ये SJVN, ये subsidiary company S J V, S J V, S J V N green energy limited जो है वो आप लोग देखोगे SJVN की सब्सिडरी कंपनी है। और इन्होंने जो है आप लोग देखोगे जो ग्रिड कनेक्टेड है विंड पावर प्रो, प्रोजेक्ट है उसके थ्रू आप लोगों को 1200 मेगावाट का जो है अभी आपको ये प्रोजेक्ट विन करती हुई नजर आई थी। और ये कहीं पर भी इंडिया में लगाएगी और उसका जो 200 मेगावाट है वो आप लोग देखोगे 3.24 रुपये पर यूनिट के हिसाब से जो है अभी आप लोग देखोगे पीपीए साइन होते हुए नजर आए हैं और इसका इफेक्ट काफ़ी शानदार रहेगा। और इस प्रोजेक्ट की जो आप लोग देखोगे कॉस्ट है वो 1400 करोड़ की रहने वाली है, ठीक है। और 25 साल के लिए आप लोग देखोगे जो अभी पीपीए हुआ है जिसके अंदर बारह सौ, बारह हज़ार पचास मिलियन यूनिट्स जो अभी जनरेट की जाएगी और ये बड़ी अपडेट रही है। और इसी अपडेट के चलते कल के दिन स्टॉक में एक अच्छा खासा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है। तो चलिए भाई अब देखते हैं आखिरकार क्या हो सकते हैं कल के लेवल। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे सबसे पहले देखते हुए डाटा, प्रीवियस क्लोजिंग क्या थी पिचहत्तर रुपये साठ पैसे ओपन हुआ, पिचहत्तर अस्सी छिहत्तर तीस का स्टॉक ने हाई लगा यानी तेजी बनी। फिर स्टॉक नीचे में गए पिचहत्तर तक, पिचहत्तर बीस के भाव में क्लोजिंग यानी उतार चढ़ाव स्टॉक में देखने को मिला है। ऐसे में मार्केट प्राइस के ऊपर इकसठ हज़ार दो सौ उन्नीस क्वान्टिटी का एक बाय ऑर्डर। डिलीवरी पोजीशन की अगर बात की जाए तो लगभग साढ़े तिरतालीस परसेंट के करीब डिलीवरी काफ़ी शानदार उठ रही है काफ़ी टाइम से, ठीक है। कंपनी के रिगार्डिंग एक अच्छी अपडेट भी है ये 1400 करोड़ के ऑर्डर के आसपास की, ठीक है, बड़ा प्रोजेक्ट के लेकर। तो ऐसे में यहाँ से स्टॉक में एक ज़बरदस्त रैली के संकेत हैं। तो चलिए देखते हैं अब इसका चार्ट। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे अगर ये स्टॉक सतहत्तर रुपये पैंतालीस पैसे को ब्रेक करके सस्टेन करता है तो स्टॉक में एक ज़बरदस्त रैली के संकेत है। बट यहाँ पर आप लोग देखोगे भी डबल टॉप के भी यहाँ पर कटने के चांसेस हो सकते हैं, ये एक बेरिश पैटर्न भी यहाँ पर बन सकता है। आप लोग देखोगे पिचहत्तर तीस के भाव में शेयर है और यहाँ पर अगर कोई रिस्क लेना चाहे तो तिहत्तर रुपये का स्टॉप लॉस ले सकता है। फिर उसके बाद जो नीचे में सेकंड सपोर्ट होगा वो उनहत्तर रुपये के आसपास का, तो तिहत्तर रुपये का अगर लेवल नीचे में कटता है तो ये सत्तर के नीचे में जाने की संभावना रखेगा। लेकिन अभी के टाइम जो खबर आई है इसके बेस पर अगर देखें तो स्टॉक काफ़ी टाइम से आप लोग देखो कंसोलिडेट कर रहे हैं, तो यहाँ से स्टॉक के अप जाने के चांसेस बहुत ज़्यादा हाई है। तो जैसे आप लोग देखोगे सतहत्तर पैंतालीस को ब्रेक करके सस्टेन करता है तो स्टॉक के जो ना अभी ऊपर में 80 प्लस निकलने के चांसेस बढ़ जाएंगे। तो अभी के टाइम स्टॉक में एक अच्छी खासी मोमेंटम यहाँ से बन सकता है इस न्यूज़ के चलते। तो 1400 करोड़ की जो अपडेट आई है इसका बहुत ज़्यादा इफेक्ट स्टॉक के ऊपर रहेगा आने वाले टाइम में। तो कल के दिन स्टॉक में अच्छी खासी मोमेंटम बनने की संभावना है, तो तैयार रहना। अगर स्टॉक आपको इसी प्राइस के आसपास देखने को मिले तो देखो भाई बाय की तरफ चलने के बारे में सोचना। अगर स्टॉक की ओपनिंग अच्छी खासी तेजी पर हो तो वहाँ पर देखो भाई प्रॉफिट बुकिंग के चांसेस रहेंगे, तो इसलिए थोड़ा सावधानी भी बरतना है। ऊपर में ओपन होता है तब, अगर प्राइस के आसपास हो तो रिस्क लेने से आपको जो है अभी सोचना चाहिए। बाय होल्ड सेल अपने खुद की रिसर्च एनालिसिस करके करना। And thank you for watching the video.